Hi everyone, I know आप में से बहुत सारे बच्चों ने इस चैप्टर को अपनी टेक्स्ट बुक से, डिफरेंट डिफरेंट वीडियो से इस चैप्टर को समझ चुका है, कहानी आपको समझ में आ चुकी है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने इस चैप्टर को अभी तक खोल के भी नहीं देखा है। तो सबसे पहले आप इस चैप्टर को अपनी टेक्स्ट बुक में पढ़िए, समझ में नहीं आता तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मैंने बहुत ईजी तरीके से इस कहानी को एक्सप्लेन किया है। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Taro's Reward की क्वेश्चन आंसर, लेकिन जिन्होंने अभी तक चैप्टर नहीं पढ़ा है तो आप पहले चैप्टर पढ़िए, उसके बाद ही आप क्वेश्चन आंसर करें ताकि आपको समझ में आ सके कि कहानी क्या है और क्वेश्चन आंसर किस बारे में। तो स्टार्ट करते हैं जिन बच्चों ने चैप्टर को पढ़ चुका है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, answer the following questions. Question number one, why did Taro run in the direction of the stream? Taro जिस डायरेक्शन से स्ट्रीम की आवाज आ रही थी उस डायरेक्शन में क्यों भागा? अब जिन्होंने चैप्टर को अच्छे से पढ़ चुका है उनको पता है कि ये क्वेश्चन क्या है और इसका आंसर क्या है। तो बताइए इसका आंसर क्या है। Taro ran in the direction of the stream because he was thirsty. और थर्स्टी का मतलब क्या होता है बताइए? थर्स्टी का मतलब होता है प्यासा। वो उसे बहुत ज्यादा प्यास लगी थी क्योंकि उसको बहुत ज्यादा गर्मी लग रही थी। He had never seen a rushing stream or heard the sound of falling water in that part of the forest. उसने जहां पर वो लकड़ी काट रहा था उस एरिया में, जंगल के उस एरिया में कभी भी स्ट्रीम की आवाज नहीं सुनी थी। तो वो एक तो प्यास लग रही थी और दूसरी बात उसको आवाज आई थी, इसलिए वो उस डायरेक्शन में भागा जहां पर स्ट्रीम की आवाज आ रही थी। Second question, how did Taro's father show his happiness after drinking sake? अगर आपने चैप्टर को पढ़ा है तो बच्चों मैंने आपको क्लियरली बताया था कि अगर हम ड्रिंक की बात कर रहे हैं तो उसको हम सेक नहीं कहेंगे, इसको हम क्या कहेंगे? साके, राइट? तो जो तारो के फादर थे उन्होंने जब साके पिया तो वो किस तरह से उन्होंने हैप्पीनेस दिखाई, वो किस कितना खुश हुए? Answer, Taro's father was so delighted, मतलब कि इतना ज्यादा खुश हुए with the sake that when he swallowed a sip of the liquid he stopped shivering. Shivering का मतलब क्या होता है? कांपना। क्योंकि ठंड काफी ज्यादा थी तो ठंड के मारे वो कांप रहे थे। And became energetic and did a little dance in the middle of the floor. तो एक तो उनकी सर्दी कम हो गई और दूसरा वो इतना ज्यादा खुश हो गए कि वो अपने फ्लोर पे ऐसे नाचने लगे। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर टू हुआ। Question number three, why did the waterfall give Taro sake and others water? इस क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ बताइए। देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जो वाटरफॉल था तारो को तो क्या दे रहा था, साके दे रहा था, लेकिन जो बाकी लोग थे उनको पानी दे रहा था, ऐसा क्यों? और बच्चों यहाँ पर जो आपके ब्रैकेट में नंबर लिखे होते हैं इस नंबर्स का मतलब है कि इसका आंसर आपके टेक्स्ट बुक में ट्वेल्व नंबर पैराग्राफ में मिलेगा, तो आप अपनी टेक्स्ट बुक से भी इसका आंसर ढूंढ सकते हैं। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा।
The waterfall gave Taro sake and others water because Taro was a very thoughtful and dutiful son to his parents. देखो बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो क्या है, हमारे, हमने बात की थी तारो के बारे में कि तारो इतना अच्छा बच्चा था, इतना अच्छा लड़का था अपने पेरेंट्स का कि वो अपने पेरेंट्स के बारे में बहुत सोचता था, उनकी सारी इच्छा पूरी करना चाहता था। तो क्या हुआ, he used to serve his parents with dedication and sincerity. वो अपने पेरेंट्स की बहुत सेवा करता था, दिन रात उनके लिए एक कर देता उनकी इच्छाएँ पूरी करने के लिए। The sake from the waterfall was a reward for his goodness. अब देखिए, ये जो मैजिक हुआ कि वाटरफॉल में से साके निकल रहा है, तो ये वाटरफॉल ने इसको क्या किया, रिवॉर्ड किया कि वो इतना अच्छा है कि मतलब वाटरफॉल का मन किया कि मैं उसको क्या दूं, पानी की जगह साके दूं। मैजिक हुआ। On the other hand, the people of his village got plain water because they were greedy. अब दूसरी तरफ गांव के लोगों को क्या मिल रहा था, साके की जगह पानी मिल रहा था। क्यों? क्योंकि जब तारो ने सबको स्टोरी बताई कि मैंने वाटरफॉल से साके लिया, तो सबको एकदम लालच आ गया। अब कोई किसी ने किसी का अच्छा काम नहीं किया था वहां पे, तारो के अलावा कोई अच्छा आदमी था ही नहीं, वो सब बुरे आदमी थे, लालची थे। तो अब जब वो वाटरफॉल पे साके लेने गए तो वाटरफॉल को उन पे गुस्सा आया। उन्होंने क्या किया, साके की जगह उन लोगों को तो पानी दिया और हमारे तारो को उन्होंने क्या दिया, साके दिया। Right. Question number four, why did the villagers want to drown Taro? Drown का मतलब क्या होता है, पानी में डुबो डुबो के मारना। अब गांव वाले तारो को डुबो डुबो के क्यों मारना चाहते थे? Answer, the villagers went to the waterfall to collect sake, but they got only plain cold water. They thought that Taro had tricked them, so they looked for Taro to punish him. देखिए, तारो ने सबको कहानी बताई कि मुझे वाटरफॉल से साके मिला, तो सब लालची लोग वाटरफॉल पे साके लेने पहुंच गए। लेकिन वाटरफॉल ने तारो को तो क्या दिया था, साके दिया था, लेकिन जो बाकी गांव के लोग थे उनको क्या मिल रहा था, ठंडा पानी मिल रहा था। तो उनको लगा कि तारो ने हमारे साथ चीटिंग की है, अब चीटिंग का पनिशमेंट तो तारो को भुगतना पड़ेगा, इसलिए वो तारो को ढूंढ रहे थे उसको पनिश करने के लिए। Question number five, why did the emperor reward Taro? जो जापान का राजा था, एम्परर था, उसने तारो को रिवॉर्ड क्यों दिया? रिवॉर्ड का मतलब क्या होता है, इनाम। उसने इनाम क्यों दिया? Answer, the emperor of Japan rewarded Taro for being good and kind towards his parents. This was emperor's way to encourage all children to respect, obey and serve their parents. तो देखिए कि जो जापान का राजा था, एम्परर था, उसने उसको इसलिए इनाम दिया क्योंकि देखो पहली बात तो ये थी कि जो तारो था वो अपने पेरेंट्स की बहुत सेवा करता था, उनके लिए अच्छे अच्छे काम करता था और उनके लिए बहुत मेहनत करता था। तो एम्परर चाहते थे कि मैं तारो को रिवॉर्ड देके बाकी बच्चों को ये बताऊं, ये सीख दूं कि देखिए जब तारो ने अपने पेरेंट्स की इतनी सेवा की तो इसको रिवॉर्ड मिला। आप लोग अपने पेरेंट्स की बात मानोगे, उनकी रेस्पेक्ट करोगे तो आपको भी इस तरह से इनाम दिया जाएगा। तो लोग बच्चों को एंकरेज करने के लिए एम्परर ने तारो को रिवॉर्ड दिया।
यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं और उसका आपको रीजन बताया गया है। आपको सही रीजन पे राइट का टिक लगाना है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? Taro earn very little money because Taro बहुत ही कम रुपए कमाता था क्योंकि पहला क्या है? He did not work hard enough वो ज़्यादा मेहनत नहीं करता था। The villagers did not need wood जो गाँव वाले थे उनको लकड़ी की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए उसको कम रुपए मिलते थे। थर्ड क्या है? The price of wood was very low जो लकड़ी काटता था, उस लकड़ी काटने की जो कीमत थी वो बहुत ही ज़्यादा कम थी, इसलिए उसको कम रुपए मिलते थे। बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा statement number three the price of wood was very low. Second question Taro decided to earn extra money. Extra money क्या होता है कि जो वो इनकम कमा रहा है उससे भी ज़्यादा उसको रुपए कमाने क्यों? उसने क्यों डिसाइड किया? पहला to live a more comfortable life अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा ऐशो आराम पाने के लिए वो ज़्यादा रुपए कमाना चाहता था। Second to buy his old father some sake उसके फादर को बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी तो उसके फादर ने डिमांड किया कि अगर तुम मुझे साके ला के दोगे तो मुझे ठंड कम लगेगी, इसलिए वो रुपए कमाना चाहता था। या फिर to repair the cracks in the hut जो उसकी पुरानी झोपड़ी थी उसमें कुछ क्रैक्स थे तो उन क्रैक्स को ठीक करने के लिए क्या वो एक्स्ट्रा रुपए कमाना चाहता था? तो अगर आपने इस स्टोरी को अच्छे से पढ़ा है तो इसका आंसर आपको डेफिनेटली पता होगा कि वो एक्स्ट्रा रुपए क्यों कमाना चाहता था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Answer statement number second, to buy his old father some sake. Question number three, the neighbour left Taro's hut in a hurry because. तो स्टोरी को फटाफट से रिकॉल कीजिए, हमने क्या डिस्कस किया था कि तारो पिक्चर में भर के साके लेके आया था, फिर उसने अपने फादर को दिया। जब फादर ने साके पिया तो क्या हुआ कि उनके पड़ोसन थी वो उनके घर पे आ गई और उसने भी क्या किया, साके पिया। अब वो साके पीने के बाद में फटाफट से उनके घर से छोड़ के चली गई, वो फटाफट चली गई वहाँ से। ऐसा क्यों किया उसने? First, she was delighted with the drink, वो ड्रिंक पी के इतनी ज्यादा खुश हो गई इसलिए चली गई। Second, she was astonished to hear Taro's story. जब उसने तारो की कहानी सुनी तो एकदम आश्चर्यचकित हो गई। एस्टोनिश्ड का मतलब होता है आश्चर्यचकित होना, एकदम शॉक होना। Third, she wanted to tell the whole village about the waterfall, या फिर वो सब पूरे गाँव वालों को बताना चाहती थी वाटरफॉल के बारे में। तो आप बताइए कि वो फटाफट से उनके घर को छोड़ के क्यों गई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा स्टेटमेंट नंबर थ्री, क्योंकि उसको बड़ी जल्दी लगी थी सबको बताने की कि अरे तारो तो वाटरफॉल से क्या लेके आया, साके लेके आया, हम भी लेके आते हैं। तो वो फटाफट से तारो की हट से चली गई।
नेक्स्ट हमारा सेक्शन है working with language. A part क्या पूछ रहा है? Strike off the words in the box below that are not suitable. जो कि कहानी के हिसाब से सुटेबल नहीं है उन वर्ड्स को आपको हटाना है। तो अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है? Taro wanted to give his old parents everything they needed. This show that he was. तो देखिए हमने स्टोरी में पढ़ा था कि तारो अपने पेरेंट्स के लिए सब कुछ करना चाहता था, जो भी उनकी डिमांड थी उसको पूरा करना चाहता था। तो ये तारो के बारे में क्या बताता है? तो देखिए यहाँ पे वर्ड्स क्या क्या है? Thoughtful, hard working, loving, honest, considerate, trustworthy, efficient and kind. तो इन वर्ड्स में से जो हमने स्टोरी में पढ़ा था उन वर्ड्स को तो आपको सेलेक्ट करना है और बाकी जो हमारी कहानी से रिलेटेड नहीं है उनको हटाना है। तो बताइए कि क्या क्या होगा। हमने कहानी में पढ़ा था कि वो अपने पेरेंट्स के लिए थॉटफुल था, काफ़ी सोचता था उनके बारे में, हार्ड वर्किंग था, लविंग था। हमने ऐसा कुछ नहीं पढ़ा कि वो ऑनेस्ट था या नहीं था, तो इस वर्ड्स को हम हटा देंगे, ये इसको हटा दिया। कंसिडरेट का मतलब भी थॉटफुल ही होता है, विचारशील होता है कि वो अपने पेरेंट्स के बारे में काफ़ी टेंशन लेता था, उनके बारे में सोचता था। ट्रस्टवर्दी, भरोसेमंद था, तो ऐसा भी हमने कुछ भी अपनी स्टोरी में नहीं पढ़ा, तो इसको भी हम हटा देते हैं। एफिशिएंट भी हमने नहीं पढ़ा, इसको भी हटा देते हैं। और वो काइंड था, तो हमने इन वर्ड्स को हटा दिया है। तो क्या हो जाएगा, हमने किन किन वर्ड्स को स्ट्राइक ऑफ किया है? ऑनेस्ट, ट्रस्टवर्दी एंड एफिशिएंट, क्योंकि इन वर्ड्स का हमारी स्टोरी से किसी भी तरह का कोई कनेक्शन नहीं है। बी पार्ट का question number one, this made Taro sadder than ever. तो ये आपका एक बुक का सेंटेंस है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो वर्ड this है इसका कनेक्शन किस लाइन से है। फर्स्ट सेंटेंस क्या है? A strong wind that begin to blow. एक बहुत जोर से हवा चलने लग गई थी, उसकी वजह से तारो इतना सैड था जितना पहले वो कभी नहीं हुआ था। या फिर Taro's father old age, Taro के फादर बूढ़े हो चुके थे इसलिए वो इतना ज्यादा सैड था। या फिर Taro's inability to buy expensive sake for his father. Taro के फादर को बहुत ज्यादा ठंड लग रही थी तो उन्होंने कहा था कि अगर मैं साके पी लूँ तो मुझे थोड़ी सी ठंड कम लगेगी। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या थी कि साके की जो कॉस्ट है, साके की जो कीमत है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली था, वो बहुत एक्सपेंसिव था, तो बेचारा तारो उसको परचेज नहीं कर सकता था। तो ये आपके सामने तीन सेंटेंस है। तो अब आपको बताना है कि यहाँ पर जो ये this word use किया गया है इसका कनेक्शन किस लाइन से है, किस सेंटेंस से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड वाला, क्योंकि तारो इतना कॉस्टली साके परचेज नहीं कर सकता था तो वो इतना उसको बुरा लग रहा था कि मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं अपने फादर की डिमांड को पूरा कर सकूं। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया।
Question number two, this said the emperor was to encourage all children to honour and obey their parents. तो यहाँ पर दिस का मतलब क्या हुआ? This said the emperor, emperor ने कहा कि ये बात है और ये बात से उसने बाकी बच्चों को एंकरेज किया कि तुम भी अपने पेरेंट्स की बात मानो, उनकी रेस्पेक्ट करो। तो यहाँ पर दिस का मतलब किससे है? फर्स्ट स्टेटमेंट क्या पूछ रहा है, बोल रहे हैं the most beautiful fountain in the city, जो उनकी सिटी का मोस्ट ब्यूटीफुल फाउंटेन था उसकी बात की जा रही है, या फिर rewarding Taro with gold and giving the fountain his name, Taro को उन्होंने गोल्ड का रिवॉर्ड दिया और फाउंटेन का नाम भी तारो के नाम पे रखा और फिर लोगों को कहा कि देखो आप भी इससे कुछ सीखो, या फिर sending for Taro to hear his story, या फिर तारो को भेजा कि वो अपनी कहानी सुने। तो किसके लिए भेजा? तो यहाँ पर जिसका मतलब क्या हुआ? Rewarding Taro with gold and giving the fountain his name. तो ये बात से जो एम्परर था उसने बाकी बच्चों को एंकरेज किया कि आप भी तारो से कुछ सीखें। Question number C, arrange the words below in pairs that rhyme. तो बच्चों आपको पता है कि जो आपके राइमिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं एकदम फ्री के नंबर है, आपको इसमें बिल्कुल भी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा सा साउंड सेट करना है कि जो साउंड सेम आती है, फॉर एग्जाम्पल यंग लंग, तो साउंड सेम आ रही ना, यंग लंग मनी सनी, तो एकदम आपके फ्री के नंबर हैं, आप इनको थोड़ी सी प्रैक्टिस करो तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो आपके full out of full number आने के पूरे चांसेस होते हैं। तो हम कुछ वर्ड्स देख लेते हैं। Young, sad, money, chop, lung, last, wax, could, bad, sound, axe, wood, way, stop, sunny, fast, round, day. तो यहाँ पर आपके सामने कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इनको हमको राइम में सेट करना है। तो देखते हैं, सैड का बैड, चॉप का स्टॉप। बच्चों साउंड पे ध्यान दो, चॉप, स्टॉप, लास्ट, फास्ट। अब अगर मैं लास्ट की जगह एक्स कर दूं तो देखिए साउंड दोनों में डिफरेंट आ जाएगी, तो वो राइमिंग वर्ड नहीं होगा। और राइमिंग वर्ड की प्रैक्टिस आपने क्लास थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में कर रखी है, तो आपको ये क्वेश्चन समझाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है। तो लास्ट का फास्ट, वैक्स का एक्स, गुड का वुड, साउंड का राउंड, वे का डे। तो ये आपका एकदम फ्री का नंबर है राइमिंग वर्ड्स वाला। चलिए आगे चलते हैं। Fill in the blanks with words from the box. तो यहाँ पर आपके सामने बॉक्स में कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, हमको बॉक्स से जो वर्ड्स है उसको यूज करके हमारे ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। Lonely, little, hard, young, thoughtful, delicious and beautiful. तो ये हमारी स्टोरी के वर्ड्स हैं, तो कंप्लीट करते हैं। A young woodcutter lived on a lonely hillside. He was a thoughtful son who worked hard but earned little money. One day he saw a beautiful waterfall hidden behind a rock. He tasted the water and found it delicious. तो ये हमने ब्लैंक कंप्लीट किया है बॉक्स के वर्ड्स की हेल्प से।
चलिए question number two find the sentences in the story and fill in the blanks तो बच्चों, इसके लिए आप अपनी टेक्स्ट बुक खोलिए और जहाँ पर आपको रेफरेंस पैराग्राफ नंबर दे रखा है, जैसे कि ये जो ब्लैंक है, इसका आंसर आपको कहाँ मिलेगा? पैराग्राफ नंबर थ्री पे, इसका भी पैराग्राफ नंबर थ्री पे, इसका फोर पे, इसका भी फोर पे और ये टेंथ नंबर पे। तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन आप अपने टेक्स्ट बुक से हेल्प से इसको करेंगे। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन है this made Taro sadder than ever second question he decided to work harder than before next morning Taro jumped out of bed earlier than usual. He began to chop even faster. Next morning, Taro started for work even earlier than the morning before. तो ये आपकी हो गई फिल इन ब्लैंक्स इसमें हमने आपके क्वेश्चन आंसर कर लिए राइमिंग वर्ड्स कर लिए और जो टिक करना है सही स्टेटमेंट पे वो भी कर लिया। तो कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आपसे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। आई होप आपको कहानी और क्वेश्चन आंसर अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। काफ़ी हद तक आपको क्वेश्चन आंसर याद भी हो चुके होंगे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। And don't forget to press bell button ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ में। Till then take care bye.